देश विदेश में छाया डूंगरपुर जिले का भैमी गांव, जहां पर आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत तीन दिवसीय प्रवास पर है। पूरा गांव धर्मनगरी में तब्दील हो गया है। बुजुर्गों की प्रेरणा से युवाओं की मेहनत ने हर किसी को इस गांव और आकर्षित किया है। आप देख रहे हैं डूंगरपुर ख़बर फास्ट न्यूज चैनल। चैनल को सब्सक्राइब करें एवं खबर को लाइक जरूर करें। देश विदेश में राजस्थान राज्य के डूंगरपुर जिले का भैमी गांव की खूब हो रही है चर्चा। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सर संचालक मोहन भागवत जो कि तीन दिवसीय कार्यक्रम के तहत भैमी गांव में प्रवास पर है। प्रांत सह ग्राम विकास प्रमुख गणेश पाटीदार ने बताया कि 2002 में संघ की प्रेरणा से गांव की चौपाल पर विवेकानंद विकास समिति का गठन किया गया। प्रति महीने बैठक करते, मासिक बैठक, एजेंडा तय करना और लिए गए निर्णय की पालना सुनिश्चित कर आगे बढ़ने का हौसला बनाए रखा। संस्कार, शिक्षा, पर्यावरण आदि पर काम करते हुए गांव में एक विशाल डोम का निर्माण करा गया, जिसमें मांगलिक कार्यों सहित धार्मिक कार्यक्रम आयोजित होते हैं। ये पंडाल ग्रामवासियों के सहयोग से बनाया गया है। आरएसएस के सरसंचालक मोहन भागवत तीन दिन के प्रवास से गांव में खुशियों का का माहौल बन गया है। वही पूरा गांव धर्मनगरी में परिवर्तन हो गया है। गांव के प्रत्येक घर के आगे विभिन्न धार्मिक स्लोगन, ओम, स्वास्तिक सहित अंकित किए गए हैं। वहीं प्रत्येक घरों के ऊपर भगवा लहराया गया है। भैमी गांव को इस मुकाम तक पहुंचने में युवाओं की कड़ी मेहनत और लगन से ही संभव हो पाया है। शनिवार को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का अखिल भारतीय प्रभात का मिलन सत्र कार्यक्रम में भैमी गांव का उदाहरण देते हुए बताया कि भैमी गांव तो एक उदाहरण है, ऐसे में हमें कई गांव तैयार करने हैं। भैमी गांव में युवा गांव के बुजुर्गों की प्रेरणा से आगे बढ़ते रहे। इस बदलाव में महिलाओं का भी विशेष योगदान रहा है। गांव में गोबर गैस प्लांट जो कि पूरे जिले में उदाहरण बना। घर घर तुलसी पूजन, सामूहिक निर्णय, किसी भी प्रकार का विवाद, मनमुटाव को गांव में ही चौराहे पर बैठक कर पंच ही निपटा देते हैं। भैमी गांव में 2000 से संघ की शाखा चल रही है। गांव ने हरित क्रांति के तौर पर पौधारोपण, स्वच्छता पर विशेष ध्यान दिया गया है। मंदिर का जीर्णोद्धार कराया गया। त्योहारों पर मंदिर को विशेष सजाया जाता है। धरती पुत्र के नाम से प्रख्यात पाटीदार समाज के किसानों ने पहाड़ियों को समतलीकरण उपजाऊ भूमि तैयार की। गांव में लगी प्रदर्शनी में विभिन्न प्रांतों से आए संघ के पदाधिकारियों ने अवलोकन किया। प्रदर्शनी में राजस्थान वनवासी कल्याण परिषद की जनजाति महिलाओं द्वारा तैयार की गई चीज़ों को खूब सराहा गया। वहीं गांव में प्रदर्शनी स्थल पर छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा एवं गांव के मेन चौराहे पर महाराणा प्रताप की प्रतिमा लगाई गई है, जो कि आकर्षक का केंद्र बन गई है। वहीं पांडाल में आयोजित कार्यक्रम में गोविंद गुरु, संत मावजी, संत संत सुरमाल दास एवं वीर कालीबाई आदि राजस्थान के संतों के नाम से पांडाल बनाए गए। गांव का प्रत्येक युवा, बुजुर्ग और महिलाओं के साथ साथ बच्चों में इस ऐतिहासिक तीन दिवसीय कार्यक्रम को लेकर उत्साह का माहौल है। वहीं आसपास के गांवों का भी सहयोग मिल रहा है। सर्व समाज की नींव के साथ आने वाला भविष्य सुखदायी रहे, उसके लिए हर कोई इस राष्ट्रीय कार्यक्रम में अपना योगदान दे रहा है।
नमस्ते गणेश पाटीदार भैमई। हमारे गांव में 2002 में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की प्रेरणा से एक वरिष्ठ प्रचारक थे आदरणीय जेठू सिंह जी। उनके सानिध्य में हमने सर्वप्रथम विवेकानंद ग्राम विकास समिति, विवेकानंद नवयुवक मंडल और श्री माँ महिला समिति, ऐसे सभी शक्तियों को जोड़ने के लिए हमने संगठन बनाए। उनकी मासिक बैठकें, बैठकों पर छोटे छोटे काम और काम के पश्चात अगली बैठक में उसकी समीक्षा। ऐसा करते करते धीरे धीरे हमने शिक्षा, स्वास्थ्य, स्वावलंबन, पर्यावरण, गौपालन, जैविक कृषि, ऐसे ऐसे बिंदुओं पर छोटे छोटे काम ग्रामवासियों के सहयोग से प्रारंभ किए, एक वातावरण का निर्माण किया। उसका परिणाम ये रहा कि 18-19 दिसंबर 2019 में संघ के तत्कालीन सरकार्यवाह माननीय भैया जी जोशी वो हमारे गांव में पधारे। उन्होंने देखा, सबको बहुत अच्छा लगा। उसके बाद हम फिर से इस कार्य को और आगे जुटे तो सभी ग्रामवासियों के सहयोग से हमने 60-70 लाख रुपए की कॉस्ट का अंशदान और श्रमदान के माध्यम से एक सुंदर डोम पंडाल बनाया, जिसमें हमारे विवाह आदि कार्यक्रम और उसको हम मल्टी यूज यानी खेल गतिविधियां, संस्कार, शिक्षा, इन सब गतिविधियों के लिए एक डोम पंडाल बनाया। और उस डोम पंडाल बनने के बाद गांव की सड़कें, गांव का मंदिर, गांव का विद्यालय, उन सबको साफ सुथरा और अच्छा बनाया। फिर हमें पूजनीय सरसंघ चालक डॉक्टर मोहन जी भागवत का यह तत्कालीन प्रवास मिला। उस प्रवास के परिप्रेक्ष्य में गांव के आबाल नर नारी, एक एक बच्चे बूढ़े ने हमारा मार्गदर्शन और सहयोग किया और उसके परिणाम स्वरूप गांव में भित्ति लेखन, सुंदर चित्र, साफ नालियां, साफ सुथरी सड़कें, अच्छा मंदिर और ये सभी हम सुबह एक महीने से अनवरत प्रभात फेरी निकालते हैं और सभी ग्रामवासियों के सामूहिक सहयोग से एक अखिल भारतीय प्रभात ग्राम मिलन कार्यक्रम, यानी देश भर के 29 प्रांतों से, सारे एरिया से, कश्मीर से कन्याकुमारी, अटक से कटक तक के सभी प्रतिभागियों ने हमारे गांव में आकर के गांव का अवलोकन किया और पूजनीय सरसंचालक जी का मार्गदर्शन मिला। हम सभी के लिए सौभाग्य की बात है। इस अवसर पर मेरा ये कहना है कि हम सभी इन सब कामों से, संघ से प्रेरणा लेकर हम सभी देश भर में एक अच्छे अच्छे सुंदर गांव बनाएं और जब गांव अच्छे बन जाएंगे तो पूरा भारत अच्छा हो जाएगा। और 2025 में संघ के शताब्दी वर्ष में हम अपनी भारत माता को विश्व गुरु पर देखना चाहते हैं। यह सपना हमारा पूरा होगा। अस्तु, धन्यवाद।